हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में हम हिंदी की कुछ मात्राएं सीखने वाले हैं। जो भी ये वीडियो पहली बार देख रहे हों या जो चैनल पर न्यू हों, उन्हें मैं बता दूं कि हमारे चैनल पर आपको हिंदी की सारी चीज़ें जो बेसिक होती हैं वो सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी सीखने के लिए। इंग्लिश के ग्रामर के सारी बेसिक चीज़ें मिल जाएंगी सीखने के लिए। सो, जो भी न्यू हों आप लोग प्लीज़ चैनल को एक बार विजिट ज़रूर कीजिएगा और न्यू चैनल है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। देखिए आज की वीडियो में हम छोटा ऊ और बड़ा ऊ, आज की इस पार्ट में हम सिर्फ ये दो मात्राएं सीखेंगे और पर्टिकुलर एक एक पार्ट से मैंने करवा दिया है, लेकिन आज सिर्फ हम इनमें डिफरेंस देखेंगे कि डिफरेंस क्या है। तो मैं एक ही वीडियो में कवर करूँगी ये, ठीक है। सबसे पहले आता है छोटे उ की मात्रा और एक है बड़े ऊ की मात्रा। ओके, अब ये देखिए सबसे पहले कि छोटे उ और बड़े ऊ की मात्रा होती कैसे है। तो छोटे उ की मात्रा के लिए क्या होता है, कोई भी मान लीजिए व्यंजन है हमारे पास, ठीक है, कोई व्यंजन, और व्यंजन के नीचे, एक मिनट रुकिए ज़रा, मैं यहाँ पर इसमें कलर चेंज कर लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर कोई भी व्यंजन है, मान लीजिए क, क एक व्यंजन है, तो जो मात्रा है वो किधर आएगी और कैसे आएगी, सबसे पहली चीज़ ये होती है। तो आपको कैसे पता करना है वो, जैसे मान लीजिए ये व्यंजन है, ठीक है, जो छोटे उ की मात्रा है वो नीचे से यूं टर्न होगी, ठीक है, और जो बड़े ऊ की मात्रा है वो नीचे से बिल्कुल सीधे आएगी। इस तरीके से छोटे ऊ और बड़े ऊ की मात्रा होती है। सबसे पहली चीज़ आप ये समझ लीजिए, क्योंकि ज़्यादातर सबको यही कन्फ्यूजन होती है कि छोटे ऊ की मात्रा ऊपर आती है या नीचे आती है या किस तरफ होती है। तो आपको यही देखना है। कोई भी हमारे पास व्यंजन है, जैसे मैंने लिया स, तो स में छोटे ऊ की मात्रा ऐसे आएगी, ठीक है, और जो बड़े ऊ की मात्रा होगी वो ऐसे आएगी। तो फर्स्ट बेसिक चीज़ ये है, I hope आपको ये समझ आ गई होगी, ठीक है। तो छोटे ऊ और बड़े ऊ की मात्रा में मेजर डिफरेंस जो है वो यही है कि ये किस तरफ होती है, ये लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड होगी या फिर ये ऊपर या नीचे होगी। तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा, ठीक है। अब हम कुछ इनके वर्ड्स की प्रैक्टिस कर लेते हैं और ये देखते हैं कि आपको ये वर्ड्स पहचानने कैसे हैं कि छोटा ऊ लगेगा या बड़ा ऊ लगेगा। ओके, देखिए जैसे कि फर्स्ट अगर मैं मान लेती हूँ, लाइक जैसे कि मैंने लिखा है कुल। अब आपको ये देखना है कि आपको पहचानना है कि पहले तो कि ऊ की मात्रा कैसे आएगी। देखिए जब आप कू बोल रहे हैं ना, कू बोल रहे हैं तो पीछे जो है वो आपको ऊ का साउंड सुन रहा है, है ना। तो ऊ का साउंड सुन रहा है तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर किसकी मात्रा आएगी, ऊ की मात्रा आएगी। और ऊ की मात्रा कैसे होगी, या तो ऐसे होगी और या तो ऐसे होगी, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी आप कोई वर्ड या कोई भी अक्षर कोई चीज़ बोलते हैं तो पीछे जो साउंड होता है, जो बैक साउंड होता है, उसी से पता लगता है कि मात्रा जो है वो कैसे होगी। तो साउंड जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, कि कैसे लगेगा और किसकी किसका साउंड आ रहा है पीछे, वो चीज़ देखना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे फर्स्ट मैंने लिखा कुल, तो अब ये कुल जो लिखा है मैंने, इसमें पहले तो कु, पीछे ऊ की मात्रा आ रही है, ये हमें सुन रहा है, पीछे आपको साउंड आ रहा होगा यू का, यू का साउंड आ रहा होगा ना, तो यू से मतलब है ऊ की मात्रा आएगी आएगी यहाँ पे। अब हमें ये देखना है कि छोटे ऊ की आएगी या बड़े ऊ की। तो देखिए यहाँ पर जैसे मैंने लिखा है कुल, तो अब हमें कुल को बताना है कि वो छोटा है या फिर बड़ी है, बड़ा ऊ है। तो देखिए कुल बोलने पे यहाँ पर साउंड कैसा आ रहा है, यहाँ पर छोटा साउंड आ रहा है, है ना। तो छोटा साउंड के लिए कुल जल्दी से ऊ की मात्रा निकल रही है, तो इसलिए यहाँ पे क पे छोटे ऊ की मात्रा आएगी, ठीक है। और एक मैं अगर एक और एग्जाम्पल लूँ इसके अलावा, जैसे मैंने लिखा चुन, तो च और ऊ की मात्रा कैसे आएगी, फिर से छोटा साउंड है चुन, तो यहाँ पर भी कौन सी मात्रा आएगी, यहाँ पर भी छोटे ऊ की ही मात्रा आएगी, क्योंकि यहाँ छोटा साउंड है चुन, जल्दी से ऊ का साउंड निकल रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर भी छोटे ऊ की मात्रा है, ठीक है। तो I hope आपको समझ आया होगा। अब जैसे कि एक और एग्जाम्पल मैं ले लेती हूँ, जैसे मैंने लिखा मुनमुन, तो पहले तो मुन लिखने के लिए म और न, म और न, ये तो मैं लिख ही देती हूँ। अब मुझे मात्रा बतानी है कि किस पे आएगी, क्योंकि ये तो पता है कि म न म न आएगा, बट ऊ की मात्रा किस पे आएगी। देखिए मु न, म पर बोल के देखिए, मु ऊ, ऊ का साउंड आ रहा है ना पीछे, तो इसका मतलब है ऊ का साउंड आ रहा है, तो हम म पे मात्रा लगाएंगे। अब ये कैसे पता लगेगा छोटे ऊ की आएगी या बड़े ऊ की आएगी, तो मु ऊ, ऊ का साउंड आ रहा है म पर, तो इसलिए हम म पर मात्रा लगाएंगे। मुन के बाद फिर मुन, तो फिर से ऊ की मात्रा, तो इसका मतलब है कि म छोटा ऊ मात्रा फिर न, फिर म छोटा ऊ मात्रा न, तो मुन मुन। अगर हमें इसको इंग्लिश में लिखना है तो हम इसको कैसे लिखेंगे, ऐसे M U N M U N, it's simple, ठीक है। अब जैसे एक और मैं अगर लिख लेती हूँ, अगर अब मुझे लिखना है फूल, अब आप ये बोलेंगे कि यहाँ छोटे ऊ की मात्रा क्यों नहीं आई, यहाँ बड़े ऊ की मात्रा क्यों आई। एक और भी मैं लिख देती हूँ, this is full, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्लियर होगा कि ये छोटे ऊ की मात्रा है या बड़े ऊ की मात्रा है। कैसे पता लगेगा वो हमें, क्योंकि देखिए यहाँ पर मैंने फूल लिखा है, अगर आप इसकी इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन देखेंगे ना तो वो ऐसे होगी। अगर इंग्लिश में अगर आप बोलते हैं तो फूल बनेगा ये, और फूल बोलने में ऊ का साउंड जो है वो बहुत लंबा जा रहा है। आप खुद बोल के देखें फूल, तो इससे पता लगेगा कि यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर बड़े ऊ की मात्रा आएगी। बट अगर आप फुल बोलते हैं तो फुल के लिए this is correct, ये चीज़ सही है। तो I think आपको समझ आ रहा होगा, I hope कि समझ आ रहा होगा। कोई डाउट हो या फिर कुछ चीज़ आपको समझ नहीं आ रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ लीजिएगा, ठीक है। और इसके अलावा कोई और चीज़ में आपको डाउट है तो वो भी आप कमेंट में बताइएगा मुझे, मैं उस पर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगी गाइज, ओके। तो I hope समझ आया। फुल छोटा ऊ की मात्रा और ये फूल बड़े ऊ की मात्रा, ये वाली छोटे ऊ की मात्रा है और ये वाली बड़े ऊ की मात्रा है। इसकी प्रोनाउंसिएशन भी इसीलिए मैंने यहाँ पर बताई और इंग्लिश में भी लिखा ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो कि छोटा ऊ आएगा या बड़ा ऊ आएगा, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल हम और ले लेते हैं, कैसे करना है वो हमें। लाइक अगर मैंने लिखा जुगनू, ज, ग और न, ये तो मुझे पता है कि जुगनू ऐसे होगा, लेकिन अब ये कैसे पता लगेगा कि जुगनू में मात्रा किसमें आएगी, ज में आएगी या फिर ग में आएगी, न में आएगी, वो कैसे पता लगेगा हमें? तो उसके लिए भी एक ट्रिक है। देखिए, जू उ, ज में साउंड आ रहा है, ग ग में साउंड नहीं आ रहा, नू न में भी साउंड आ रहा है, बट अब ये देखना है कि छोटा उ आएगा या बड़ा उ आएगा दोनों में। तो जुग, अब देखिए जुग की जो मात्रा है वो जल्दी से निकल रही है, तो मतलब छोटा है तो यहाँ पे छोटे उ की मात्रा। नू, नू में क्या है, लंबा साउंड है तो it mean बड़े ऊ की मात्रा। तो यहाँ पर क्या आएगा, छोटा ऊ, और यहाँ पर क्या आएगा, बड़ा ऊ। अगर हम इसे इंग्लिश में लिखेंगे तो हम लिखेंगे J U G N double O, तो ये बनेगा जुग नू, ठीक है। इसके अलावा अगर हम एक और कुछ ले लेते हैं एग्जाम्पल, जैसे मैंने लिखा बुन, तो ब और न तो पता ही है कि ब और न आएगा बुन में, है ना। लेकिन ये कैसे पता लगेगा कि मात्रा कौन सी आएगी? तो ब में देखिए पहले तो बु न, साउंड किस पे आ रहा है, सिर्फ ब पर आ रहा है, तो मतलब ब पर आएगी। अब छोटे उ की आएगी या बड़े ऊ की आएगी? यहाँ पर देखिए बुन, यहाँ पर बड़ा साउंड है कि छोटा साउंड है, बुन जल्दी से जा रहा है, है ना, तो it mean यहाँ पर छोटे उ की मात्रा आएगी। और अगर हमें इंग्लिश में लिखना है तो हम इसको लिखेंगे ऐसे, ठीक है, बुन। इसके अलावा एक वर्ड और लिख लेती हूँ मैं लास्ट, जैसे हमने लिखना है खजूर, तो ख ज र, ये तो आएगा ही आएगा। अब मात्रा कहाँ आएगी, तो ख जू र, ज पर आ रहा है उ का साउंड, है ना, तो जिसमें इनकी ज पर मात्रा आएगी। अब छोटे उ की आएगी कि बड़े उ की आएगी, तो बोल के देखिए खजूर, खजूर, तो लंबा साउंड है, तो it mean ज पर बड़े ऊ की मात्रा आएगी, ठीक है। और इसको लिखेंगे कैसे हम, ऐसे, ठीक है। और ये जो मैं इंग्लिश लिख रही हूँ ना, ये हिंदी वाली इंग्लिश है। अगर आपको ये नहीं आती हो तो इसके लिए भी वीडियोस हैं चैनल पर, हिंदी से इंग्लिश सीखो के नाम से, आप वहाँ पर जाकर आप ये चीज़ें सीख सकते हैं, आपको ईजिली समझ आ जाएंगी। ओके, सो I hope आपको समझ आ गया। अब फिर से एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं हम फटाफट से। सबसे पहली चीज़ क्या होती है, छोटे उ और बड़े ऊ की मात्रा में आपको कैसे पता करना है कि छोटे उ की मात्रा का साउंड जो है सबसे पहले शॉर्ट होगा, ठीक है, शॉर्ट या फिर उसको मैं छोटा लिख देती हूँ, छोटा, या फिर अगर हम इसको लिखें कि छोटा साउंड होगा, ठीक है। और जो बड़े ऊ की मात्रा का साउंड है वो लंबा साउंड होगा, तो इससे भी आप पता कर सकते हैं, ठीक है। और जो छोटे ऊ की मात्रा है, मतलब छोटे ऊ की मात्रा में क्या होगा, इस तरफ से मात्रा होगी, ठीक है, और बड़े ऊ की मात्रा इस तरफ होगी। ये चीज़ आपको क्लियर, छोटे उ की मात्रा टर्न होगी, बड़े ऊ की मात्रा टर्न नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम एग्जाम्पल लें जो मुन मुन, तो मुन मुन में क्या है, यहाँ पर भी छोटा ऊ है, यहाँ पर भी छोटा ऊ है, क्योंकि ये छोटे ऊ की मात्रा है और यहाँ पे साउंड जो है वो छोटा जा रहा है, ठीक है। फूल, फूल में यहाँ पर बड़ा ऊ आएगा और इसको अगर इंग्लिश में लिखेंगे तो एफ डबल ओ एल लिखा जाएगा, ठीक है। फुल छोटा ऊ और यहाँ पर यू डबल एल लिखा जाएगा। ओके, सो ऐसे ही है ये, बहुत ही सिंपल है गाइस, हिंदी बहुत सिंपल लैंग्वेज है। अगर आप ध्यान से सीखते हैं और ध्यान से समझते हैं तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ओके गाइज, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मात्रा के साथ या फिर कोई नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching guys, bye bye.